दोस्तों, यदि आपकी हथेली में गुरु का पर्वत और बुध का पर्वत पुष्ट और सुंदर अवस्था में विकसित हो जाएं तो निश्चित तौर पे ऐसा व्यक्ति ज्योतिषी, ज्योतिष को जानने वाला, काव्य को जानने वाला, एक बहुत अच्छा वक्ता, बहुत उच्च कोटि का कथावाचक निश्चित तौर पे बन जाता है। ऐसा जो व्यक्ति होता है, ये व्यक्ति उच्च कोटि का बुद्धिमान होता है। बहुत अच्छी नॉलेज ऐसे व्यक्ति को अपने जीवन काल में होती है। अपने काम के प्रति इसकी नॉलेज बहुत तीव्र होती है। और देखिएगा, यदि आपकी हथेली में ये जो इंडेक्स की फिंगर है, इसके नीचे का जो भाग है देवगुरु, और ये लिटिल फिंगर है और इसके नीचे का जो ये भाग है अन्य पर्वतों के मुकाबले ज़्यादा सुंदर दिखाई दे रहे हों, क्योंकि ये राजकुमार है ग्रहों में बुध और ये देवताओं का गुरु है। अगर ये दोनों पर्वत थोड़ा अलग से सुंदर, स्पष्ट और थोड़ा उभरे हुए दिखाई दे रहे हों, इनका ऑरा, इनका आभा मंडल बहुत अच्छी स्थिति में हो, तो अगर आप बिजनेस कर रहे हो, व्यापार कर रहे हो, तो बिजनेस में नंबर वन बनाएगा। आप उच्च कोटि का व्यापार करने वाले व्यक्ति हो जाएंगे और अपने जीवन काल में बड़ा धन उपार्जन करेंगे। निश्चित तौर पे अगर आपकी हथेली में ये लक्षण हैं, आपके जीवन में सुख और समृद्धि, ऐश्वर्य और प्रतिष्ठा की कभी कमी नहीं रहेगी। जीवन में आप गरीब नहीं रहेंगे, ये निश्चित तौर पे है। अब यहाँ पे एक चीज का ध्यान देना, जो पुरुष हैं वो अपने राइट हैंड को देखना और जो महिलाएं हैं वो अपने लेफ्ट हैंड को देखना, क्योंकि इसका प्रमाण जो है हमारा सामुद्रिक विज्ञान देता है। उसमें स्पष्ट कहा गया है, अथातः संप्रवक्ष्यामि हस्तरेखा विचारणम दक्षिणे पुरुषम ज्ञेयम वामे वामाकरम शुभम। तो इसी का अगर पालन करेंगे तो निश्चित तौर पे आपको जो है बहुत बड़ा लाभ होगा।